Hello and Assalamualaikum Friends, Welcome to another video So friends, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Instagram के एक Amazing से Update के बारे में जो बहुत से लोगों को अभी तक नहीं मिला और इस feature का नाम है Not जी दोसों Instagram Not Feature अभी आया है Recently और बहुत से लोगों को ये नहीं मिला पहले मुझे भी नहीं मिला था लेकिन अभी ये feature मुझे मिल चुका है और अगर सबको अभी तक नहीं मिला तो आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा Instagram का ये feature आपको कैसे मिल सकता है ये है क्या सब कुछ आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा तो guys वीडियो को end तक जुरूर देखना हो और अगर चैनल पर नहीं हो तो make sure चैनल को जुरूर सब्सक्राइब करना तो जले दोस्तो वीडियो को स्टार्ट करते हैं और सबसे पहले हम चलते हैं अपने mobile की स्क्रीन पर और अपने Instagram app को open कर लेते हैं जी दोस्तो सबसे पहले मैं आपको बताता हूँ कि Instagram note है गया तो यहाँ पर सबसे पहले आप DM के option पर click करेंगे तो यह page open हो जाएगा यहाँ पर देखें दोस्तो आपको option नजर आ रहा है leave a note का और उपर देखें plus का option है हम plus वाले option पर click करेंगे तो देखें guys यहाँ पर option है share words on your mind यानि आप यहाँ कुछ भी लिख कर share कर सकते हो यानि जो बात आप अपने friends को बताना चाहते हो और वो वहाँ लिख कर share कर सकते हो वो भी अपने Instagram friends के साथ यहाँ पर दोस्तों मैं एक बात clear कर दूँ आप जो भी यहाँ पर share करोगे वो जस्ट आपके Instagram friends को ही show होगा means जिनको आपने follow किया है और वो भी आपको follow करें simply दोस्तों आपके जो Instagram के friends हैं यह message सिर्फ उनको दिखाये थी जैसे दोस्तों पहले आप Instagram पे कोई भी स्टोरी लगाते थे तो वो सबको show होती थी मगर यहाँ पर जस्ट आपके Instagram friends को show होगी और यह message सिर्फ 24 hours के लिए लगा रहेगा और फिर automatically remove हो जाएगा अब दोस्तों मैं आपको बताता हूँ कि आप यह option कैसे अपने Instagram account पे ला सकते हैं दोस्तों जैसा कि आप देख सकते हैं मुझे यह option मिला हुआ है जबके पहले नहीं था तो जो मैंने किया आपको वो बताता हूँ पहले तरीका यह है कि अगर आपने Instagram app को update नहीं किया है तो आप सबसे पहले अपने Instagram app को update कर लें तो आपको यह feature मिल जाएगा तो आप पहले अपने phone में play store को open कर लो और Instagram पे जा के चेक कर लो कि आपका Instagram app update है या नहीं मेरा तो update है तो friends हम again चलते हैं अपने Instagram account पर अपनी profile को open करते हैं यहाँ पर हम 203 lines पर click करेंगे इसके बाद यहाँ पर setting वाले option पर click करेंगे तो यह page open हो जाएगा यहाँ पर आपको account वाला option नजर आ रहा है हम इस पर click करेंगे अब यहाँ सबसे नीजे scroll करेंगे तो आपको switch account type का option नजर आ रहा है आपको इस पर tap करके चेक कर लेना है और इसके बाद switch to creator या business account पर tap कर लेना है इसके बाद एक second method वो मैं आपको बताता हूं तो हम back चलते ह हैं और यहाँ आपको privacy वाला option नजर आ रहा है इस पर हम click कर देंगे तो यह page open हो जाएगा यहाँ पर अगर आपका show activity status वाला option disable है तो इसे enable यानी on कर लें मेरा तो on है अब last method आपको बताऊंगा जिससे आपको यह option ज़रूर मिल जाएगा तो दोस्तों हम back चलते हैं और again हम दीएम वाले option पर click करेंगे और यहाँ का screenshot ले लेंगे अब अपनी profile पर चलते हैं और again हम three lines पर click करेंगे इसके बाद on setting वाले option पर click करेंगे और फिर यहाँ पर help वाले option पर click करेंगे तो यह page open हो जाएगा यहाँ पर सबसे उपर आपको report problem पर click करना है तो यह options आपके सामन आजेंगे यहाँ पर second option है report problem without shaking पर click करेंगे इसके बाद यहाँ पर include and continue पर click करेंगे अब यहाँ पर आपने पर problem लिखते नहीं है जैसे मैं लिख रहा हूं यह text मैं आपको video की description में दे दूँगा आप वहाँ से copy कर सकते हो तो मैंने यहाँ लिख दी है अब नीचे हम screenshot जो इसे ही करना है अब दोस्तों आपको उपर send का option अज़र आ रहा है इस पर आपने click कर देना है तो हमारी report submit हो जाएगी और दोस्तों इस तरह आपको यह option ज़रूर मिल जाएगा मुझे भी मिल गया है so viewers 2 या 3 गंटे में आपको भी option मिल जाएगा so guys कैसी लगी आपको आज की झाल